हेलो किड्स, मैं Neha Tripathi एक बार फिर से G.K session में आपका welcome करती हूँ। प्रीवियस सेशन में हमने पढ़ा था होम और उसके डिफरेंट रूम्स के बारे में कि होम में कौन-कौन से डिफरेंट रूम होते हैं। एक होम में bedroom, kitchen, living room, bathroom, kids room etcetera. आज हम पढ़ेंगे हमारा next chapter be safe at home. Safe means, safe means होता है सुरक्षित। हमें घर पर रहकर कैसे सुरक्षित रहना है। ऐसा नहीं है कि घर के बाहर ही असुरक्षा, असुरक्षा होती है या घर के बाहर ही हम सेफ नहीं होते। कई बार ऐसा होता है कि घर में भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनसे हमें अपने आप को सेफ रखना पड़ता है। तो आज हम उन्हीं के बारे में पढ़ेंगे कि हम घर पर रहते हुए भी कैसे सेफ रह सकते हैं। तो उसके लिए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson. Never try the following things and stay safe. आपको जो चीज़ें मैं यहाँ पर रीड कर रही हूँ वो कभी भी ट्राई नहीं करनी चाहिए घर पर। अगर आप इनको ट्राई नहीं करेंगे तो आप सुरक्षित सेफ रह सकते हैं, और अगर आप इनको ट्राई करेंगे तो ये इससे आपको आप एक्सीडेंट हो सकता है या आपको कोई हार्म पहुँच सकता है, कुछ चोट लग सकती है। तो शुरू करते हैं हमारा पहला पॉइंट जिसको हमें नहीं करना चाहिए घर पर यूज़, क्योंकि यह सेफ़ नहीं है हमारे लिए। हमारा पहला वर्क है do not touch switches and wet switches with wet hands. आपको do not touch मतलब टच नहीं करना। आपको जो स्विच होते हैं, हमारे जो स्विचेस होते हैं लाइट के ऑन ऑफ करने के, अदर इलेक्ट्रिक स्विच जो होते हैं बिजली के, चाहे वो फ़ैन हो चाहे वो कूलर का स्विच हो, जिसका भी स्विच हो, आपको वो कभी भी गीले हाथों से, वेट, वेट मीन्स गीला, गीले हाथों से आपको कभी भी उनको टच नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये हमारे लिए सेफ़ नहीं होता है। इलेक्ट्रिसिटी को कभी भी इलेक्ट्रिसिटी वायर्स को कभी भी टच नहीं करना चाहिए, और जो स्विचेस होते हैं उनको भी गीले हाथों से कभी टच नहीं करना चाहिए। सेकंड है do not play with sharp object. Sharp means पैने नुकीले, शार्प मीन्स पैना या नुकीला। आपको कभी भी नुकीली चीज़ों के साथ खेलना नहीं चाहिए। जैसे कि घर में कौन-कौन सी नुकीली चीज़ें होती हैं बच्चों? नाइफ, सीजर्स और बहुत सारी सीजर्स है, नाइफ है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि शार्प होती हैं। ब्लेड है। पापा हमारे जब शेव करते हैं तो कई बार उनका जो शेविंग किट होती है उसमें ब्लेड्स होते हैं, तो जो भी शार्प चीज़ें होती हैं हमें उनके साथ खेलना नहीं चाहिए, क्योंकि उससे हमें चोट पहुंच सकती है। हमारा थर्ड पॉइंट है do not go near the fire.
नियर मीन्स पास और फायर मीन्स आग। हमें कभी भी आग के नज़दीक नहीं जाना चाहिए। हमें गैस से दूर रहना चाहिए। घर में अगर बारबेक्यू है या और भी कोई ऐसे आइटम हैं जिनमें आग होती है तो हमें उनके नज़दीक नहीं जाना चाहिए, ये सेफ़ नहीं होता है। अब बात करते हैं हमारे फोर्थ की। Do not run on the stairs. आपको कभी भी सीढ़ियों पर भागना नहीं चाहिए। स्टेयर्स मीन्स सीढ़ियाँ। सीढ़ियों पे बच्चों कई बार होता है ना, हम भाग कर चढ़ते हैं और उतरते वक्त भी भाग कर उतरते हैं, तो ये बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है, ये अनसेफ है। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि सीढ़ियों पर भागते वक्त हम गिर सकते हैं और हमें बहुत ज़्यादा चोट आ सकती है, इसलिए हमें सीढ़ियों पे कभी भी भागना नहीं चाहिए। फिफ्थ है हमारा do not jump over the furniture. हमें कभी भी फर्नीचर के ऊपर या फर्नीचर से फर्नीचर पर खड़े होकर जंप नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे भी हमारा एक्सीडेंट हो सकता है, हमें चोट लग सकती है। तो हमें कभी भी फर्नीचर पर चढ़कर नीचे की तरफ कूदना नहीं चाहिए या फर्नीचर पे भी उछल कूद नहीं करनी चाहिए, जिससे क्योंकि अगर हम ऐसा करेंगे तो हम डिसबैलेंस होकर नीचे गिर सकते हैं। सिक्स्थ पॉइंट है हमारा do not try to get thing from height. अगर कभी आपकी मदर कुछ जार वगैरह ऊपर ऊंचे पे रख देती हैं, ऊंचाई पे, ऊंचे शेल्फ पे रख देती हैं, तो आपको कभी भी उनको लेने का ट्राई, ऊंची हाइट पे रखा है तो उनको उतारने के के लिए अपने आप से प्रैक् वो नहीं करनी चाहिए, प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए। आपको कोशिश नहीं करनी चाहिए कि मैं इतने ऊंचे पर किसी सामान को रख कर चढ़ जाता हूँ या चढ़ जाती हूँ और मैं उसे उतार लेती हूँ। नहीं, इससे भी आप गिर सकते हैं, आपको चोट लग सकती है। आप उन सामान को उतारने के लिए अपने बड़ों की हेल्प लीजिए। आप खुद ऐसी ट्राई मत करिए कि आप उस सामान को किसी टेबल कुर्सी पर चढ़कर उतार लेंगे, ये क्योंकि आप जब उससे गिर जाएंगे या वो टेबल और चेयर डिसबैलेंस हो जाएगी तो आप नीचे गिर सकते हैं और आपको बहुत ज़्यादा चोट लग सकती है। तो ये भी हमारे लिए सेफ़ नहीं है। तो हमें बच्चों ऐसा नहीं करना है। जो भी चीज़ें हाइट पे रखी हैं, ऊंचाई पे रखी है, उनको लेने के लिए खुद ट्राई नहीं करना है। अब हमारा seventh point, do not play outdoor game in the house. जो आउटडोर गेम्स होते हैं उनको हमें घर में नहीं खेलना चाहिए। आपको घर में कौन से गेम खेलने चाहिए? Yes, indoor games. हमें घर के अंदर इंडोर गेम्स खेलने चाहिए, लाइक लूडो, carrom, others etcetera. But हमें आउटडोर गेम्स जो होते हैं, हॉकी, क्रिकेट, ये सब गेम्स आउटडोर गेम्स हैं और हम इन्हें हमें घर पे नहीं खेलना चाहिए, क्योंकि अगर आप क्रिकेट या और भी कोई आउटडोर गेम घर में खेलेंगे तो उससे भी आपको भी चोट लग सकती है, आपके साथ जो आपका पार्टनर, आपके सिस्टर ब्रदर खेल रहे हैं उनको भी चोट लग सकती है और घर का कोई फर्नीचर भी टूट सकता है, वो भी ब्रेक हो सकता है। आपके घर की विंडोज़ जो ग्लास है, विंडो का ग्लास है, वो ब्रेक हो सकता है, जिससे आपको चोट लग सकती है। तो आपको घर के अंदर इंडोर गेम्स ही खेलने चाहिए। और हमारा एट्थ पॉइंट है do not play with cleaners and medicines. आपको जो क्लीनर्स क्लीनर्स वो होते हैं जिसको जिसका यूज़ हमारी मम्मी घर को साफ़ करने के लिए, घर को की जब सफाई करती हैं तो उसका यूज़ करती हैं, जैसे कि फिनाइल या कॉकरोचेस वगैरह मारने के लिए जो होते हैं कॉकरोच स्प्रे, ये सब तेज़ाब, इन सब चीज़ों का जो क्लीनर्स हैं और जो मेडिसिन्स हैं, आपके बड़ों की जो मेडिसिन्स होती हैं उनके साथ भी आपको नहीं खेलना चाहिए, ये भी आपके लिए सेफ़ नहीं है। तो आपको इन सब चीज़ों से बिल्कुल नहीं खेलना चाहिए और आपको इन सभी पॉइंट्स को याद करना है और अपने माइंड में रखना है कि आप ये सब काम नहीं करेंगे घर पर, क्योंकि ये आपके लिए अनसेफ होंगे। इसलिए आपको कभी भी इन सब चीज़ों को घर पे ट्राई नहीं करना है। तो अब बात करते हैं आपके आज के होमवर्क की। आपका जो होमवर्क है वो करना है आपको पेज नंबर सेवनटीन की जो एक्सरसाइज है आपको वो बुक में फिल करनी है। मैं एक बार रीड कर देती हूँ। Tick the safe habit and cross the unsafe ones. आपको जो इसमें से सेफ़ हैबिट्स हैं, हमारी अच्छी आदतें हैं जो हमें सुरक्षित रख सकती हैं, उनको तो आपको राइट टिक करना है, और जो हमें अनसेफ रख सकती हैं या जिनसे हमें हार्म पहुंच सकता है, चोट लग सकती है, उनको आपको क्रॉस करना है। क्या स्टेयर्स पे दौड़ना सेफ़ है? मैंने अभी आपको बताया, तो आपको करना है ये। क्या चीज़ों को खुद ऊंचाई पे, हाइट पे जो चीज़ें रखी हैं उनको उतारना सेफ़ है? तो आपको इसी तरीके से जो भी सेफ़ है उस पर टिक का ऑप्शन टिक करना है और जो अनसेफ है उसे आपको क्रॉस करना है। तो ये था आपका आज का होमवर्क। तो सभी बच्चों को I hope समझ आ गया होगा कि हमें घर पर कैसे सुरक्षित रहना है, कैसे सेफ रहना है। तो बच्चों, ये होमवर्क करने के बाद आप व्हाट्सएप पे इसकी पिक मेरे साथ शेयर करें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय, मैं फिर मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.